नमस्कार, आप देख रहे हैं Khas Khabar, आपके साथ मैं हूँ नेहा परिहार। तृणमूल कांग्रेस में हो रही बगावत के बीच गृह मंत्री अमित शाह कोलकाता पहुँचे। उन्होंने मिशन बंगाल की शुरुआत रामकृष्ण आश्रम जाकर की। यहाँ उन्होंने रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद को श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद वे स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस के घर गए और उनके परिवार वालों से मुलाकात की। बंगाल में सियासी उठापटक के बीच अमित शाह का ये दौरा बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। वहीं टीएमसी के असंतुष्ट कई नेताओं के बीजेपी में शामिल होने की खबरें भी हैं। इनमें पूर्व मंत्री व विधायक शुभेंदु अधिकारी का नाम भी शामिल है। इसी राजनीतिक सरगर्मियों के बीच सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अगर पश्चिम बंगाल में बीजेपी की रैली करने के लिए कोरोना नहीं है तो संसद सत्र चलाने के लिए दिल्ली में क्यों है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि संसद में किसानों के पक्ष में जनप्रतिनिधियों के आक्रोश से बचने के लिए भाजपा सरकार कोरोना का बहाना बना रही है। साथ ही कहा कि भाजपा संसदीय संवैधानिक परंपराओं का कत्लेआम कर रही है। पति पत्नी और दोस्त के रिश्ते के बीच हत्या की एक ऐसी खौफनाक कहानी जिसे सुनकर आपकी भी रूह कांप जाएगी। कहानी ऐसे पति की जिसने पत्नी के दोस्त को मौत की नींद सुला दिया। मामला mumbai का है, जहां अपनी महिला दोस्त के घर पहुँचे युवक की टिप्पणी से नाराज पति ने पत्नी के दोस्त की गर्दन काट दी और शरीर के बारह टुकड़े कर उसे suitcase में भरकर नाले में फेंक दिया। दरअसल 31 साल का बैंक कर्मचारी अपनी महिला दोस्त के घर पहुँचा तो पति के सामने ही अपनी शादी के पहले के दिनों की दोस्ती पर कुछ कमेंट कर दिया। इससे नाराज पति ने चाकू से banker की गर्दन काट और बॉडी 12 टुकड़ों में काटकर suitcase में भरकर नाले में फेंक दी। ये सनसनीखेज मामला maharashtra की राजधानी mumbai का है। वहीं mumbai के वर्ली पुलिस स्टेशन के मुताबिक इस थाने में बैंक कर्मचारी सुशील कुमार के गायब होने की रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई थी। मृतक 12 दिसंबर से लापता था, फिर जाकर 14 दिसंबर को थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई गई। मृतक की मां ने पुलिस को बताया कि 12 दिसंबर को उनका बेटा एक दोस्त से मिलने के लिए गया था। इसी बीच नरेल पुलिस को रेलवे स्टेशन के पास नाले में तैरता हुआ एक suitcase मिला, जिसमें 12 टुकड़ों में कटी हुई एक बॉडी मिली। वहीं मृतक की मां के बयान के आधार पर जब पुलिस ने दोस्तों से पूछताछ की तो आरोपियों ने कबूला कि बदला लेने के लिए ये हत्या की गई। आरोपी नाडर ने पूछताछ में बताया कि मृतक सुशील उसकी पत्नी का दोस्त था और एक समय वो दोनों एक बीपीओ में साथ में काम करते थे। उसने बताया कि जब तीनों घर में पार्टी कर रहे थे तो सुशील ने सलोमी के कैरेक्टर पर कुछ कमेंट कर दिया। इससे नाराज होकर सुशील की गर्दन चाकू से काट दी और जिसमें उसकी पत्नी ने भी उसकी मदद की।
Khas Khabar में फिलहाल इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।